एक लड़की क्या कर सकती है? एक लड़की क्या नहीं कर सकती है? हाय हाय लड़की। ए राहुल्या ये देखना मैकेनिकल ब्रांच में लड़की।
ए मन्या ए हर्षा इधर आ। ये देखना अपने ब्रांच में लड़की आई लड़की।
ये क्या मशीन चलाएगी क्या रे?
क्या मालूम क्या चल।
अरे नहीं रे ये तो मशीन रिपेयर करेगी रिपेयर।
ए चलो चलो अपने ब्रांच में आई ना मैडम को छोड़ के आते हैं ना क्लासरूम तक।
मूव।
क्या था बे ये?
क्या मालूम?
बड़े मियाँ छोटे मियाँ? बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ छोटे मियाँ सुभान अल्लाह बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ।
क्या चल रहा है ये? व्हाट्स द प्रॉब्लम हमारे पास वर्ल्ड क्लास मशीनरी है हाँ? हाईली क्वालिफाइड इंजीनियर्स है ट्रेंड एक्सीलेंट स्टाफ है फिर भी हमारा प्रोडक्शन क्यों नहीं बढ़ रहा? हमारे किसी भी क्लाइंट को टाइम पर डिलीवरी क्यों नहीं हो पा रही? है कोई सॉल्यूशन आपके पास?
सर मैं कुछ बोलूँ?
हाँ बोलो।
अगर हम फीमेल एम्प्लॉय अपॉइंट करें तो?
फीमेल?
क्या हुआ पापा? स्टार्ट नहीं हो रही गाड़ी? मैं हेल्प करूँ?
बेटा ये तुम्हारे बस की बात नहीं है।
ट्राई तो करने दो। उतरो आप।
रहने दो बेटा, रहने दो। मैंने तो पहले ही कहा था, ये बर्तन मांजना और कपड़े धोने इतना आसान काम नहीं है।
और तभी मैंने ठान लिया कि मैकेनिकल इंजीनियर ही बनूँगी। पर जब कॉलेज में पहली बार आई ना तो बहुत डर गई थी। सारे बॉयज़। अच्छा हुआ यहाँ पे मुझे ये मिली।
लेकिन बाद में मज़ा आया ना। सारे बॉयज़ कितना परेशान हो गए थे।
अच्छा?
हाँ।
क्या मैडम होती है क्या गाड़ी स्टार्ट? <laughs> नहीं हो रही तो बोलो मुझको।
क्या हुआ?
आपका हो गया प्रोजेक्ट?
हाँ आपका नहीं हुआ?
हाँ। अरे हमारा तो रन भी कर रहा है।
ये रन नहीं कर रहा है।
आप हमें हेल्प करोगे क्या?
ओके।
नाइस, परफेक्ट। लेकिन मैडम, मैं एक सवाल आपसे पूछना चाहता हूँ कि आप एक महिला होकर भी इस जॉब को करने का निर्णय कैसे लिया?
यस सर.
Sorry to say sir but जहाँ तक मेरी सोच है कोई भी काम के लिए जेंडर इतना इम्पोर्टेंट नहीं होता है। और वैसे भी ज़रूरी नहीं है कि लड़कियों ने सिर्फ टीचिंग या नर्सिंग ही करनी चाहिए। अभी तो फैक्ट्रीज में मशीन पर ज़्यादा वर्क होता है तो फिजिकल वर्क भी ज़्यादा नहीं।
हम्म।
और जहाँ तक मेरी सोच और एक्सपीरियंस है कोई भी फील्ड में लड़कियाँ ज़्यादा मेहनत और लगन से काम करती हैं।
हम्म।
और सच कहूँ सर मैं एक लड़की होकर टेक्निकल फील्ड में काम करूँगी ये मेरे लिए बहुत ही गर्व की बात है। And I am feeling very proud for that sir. चलो जल्दी। टिफिन निकाल के रखा है ऊपर हाँ? और जॉब से आते आते मैं इनको लेकर आ जाऊंगी। चलो चलो जल्दी लेट हो रहा है। और सुनो जब तक मैं ना आऊं तब तक स्कूल में ही रहना। समझ में आया ना दोनों को?
देखो देखो औरत होके मर्दों के साथ एमआईडीसी में काम करती है। हम्म।
मंथन नीति स्कूल में बिल्कुल मस्ती नहीं हाँ? और आज मैं तुम्हारी मनपसंद का खाना बनाने वाली हूँ। सुना है क्या औरत पैसे के लिए कुछ भी काम करती है। सच कहूँ पहले मुझे भी बहुत डर लगा था कि इतने सारे लोगों के बीच में मैं काम कैसे करूँगी। But afterwards it was very easy.
मुझे तो नहीं लगा बाबा कभी डर, ना कॉलेज में, ना ऑफिस में, ना वर्कशॉप में, नेवर।
हाँ, ये तो हमेशा तलवार लेकर ही खड़ी रहती है। <laughs>
हाँ तो फिर मैं लड़ने के लिए तैयार हूँ। और कोई भी मुसीबत को हराना अपने हाथ में होता है ना?
लेकिन मैं तैयार नहीं हूँ। पिताजी बीमार है, उनके इलाज का खर्चा, घर खर्चा और तुम्हारी शादी भी तो करनी है। और ये सभी करके मैं तुम्हारे इंजीनियरिंग का खर्चा नहीं उठा सकता।
वैसे भी पढ़ाई करके क्या करेगी? शादी तो करनी है ना और घर संभालना है। कोई भी छोटा मोटा कोर्स कर ले।
और इंजीनियरिंग करके कहाँ तू कंपनी में जॉब करने जा रही है?
हाँ मैं जॉब करूँगी।
बस यही दिन देखना है।
यही प्रॉब्लम है अपनी सोसाइटी का। एक औरत ही दूसरी औरत को सपोर्ट नहीं करती। मैं पार्ट टाइम जॉब करूँगी और खुद की एजुकेशन का खर्चा खुद भरूँगी। लेकिन मुझे इंजीनियरिंग ही करना है।
अरे लंच ब्रेक हुआ ना? चलो चलते हैं।
नहीं नहीं, आप जाइए, मैं इतना काम खत्म करके आती हूँ।
पक्का?
हाँ।
चलो ठीक है।
Good marvellous this is this is what I want efficiency in the work तुम्हारा फॉर्मूला तो काम कर गया भाई।
<laughs> यस सर
हमारे कंपनी का प्रोडक्शन डबल हो गया। लेकिन ये बात तुम्हारे दिमाग में कहाँ से आई?
सर कॉलेज के जमाने से देख रहा हूँ।
हम्म।
ये लड़कियाँ ना बहुत मेहनत ईमानदारी और लगन से काम करती है।
हाँ ये बात तो सही है। बिल्कुल सही है।
आइए सर।
मैम
हाँ?
आपको सर ने बुलाया है।
Yes yes.
और अब मैं उन्हें बुलाने जा रहा हूँ जिनकी वजह से इस कंपनी का पूरा चेहरा ही बदल गया। जी हाँ please give a big round of applause for these three ladies जोरदार तालियाँ हो जाए।
आज मैं बहुत खुश हूँ, क्योंकि इस कंपनी के लिए मैंने जो सपना देखा था, वो आज पूरा हो चुका है और इसका सारा क्रेडिट जाता है इन्हीं तीन इंजीनियर्स को। और हाँ इसी खुशी के मौके पर आज मैं एक और अनाउंसमेंट करने जा रहा हूँ। हम हमारी कंपनी की एक और नई ब्रांच शुरू करने जा रहे हैं और उस ब्रांच की पूरी ज़िम्मेदारी इन्हीं तीन कंधों पर होगी।